जय नमोस्तु। तत्त्वं चनंद आनंदिमौ चयन नंद सहाव। परम तत्व पद विंद पौ नमियो सिद्ध स्वभाव। गुरु वेश गुपति रुई गुपति ज्ञान सहकार। तारण तरण समर्थ मुनि गुरु संसार निवार। धम्म जोतौ जिनवर हम अर्थति अर्थ है जो। भय विनाश भव जो मुनौ ममल ज्ञान परलोय। देव को, गुरु को, धर्म को, साजी को बारंबार नमस्कार। उवंकार वेदन्ति शुद्धात्मतत्त्वं प्रेमामि नित्यं तत्त्वार्थसार्धम्। ज्ञानमयं सम्यक् सम्यक् चैतन्यरूपम्। बोलिए शह शमे शुद्धात्म देव की जय हो जय हो जय हो। आचार्य प्रवर सदगुरुवर तारण तरण मंडलाचार्य जी महाराज की जय हो जय हो जय हो। जिनेन्द्र परमात्मा की अमृतमय शुद्ध जिन देशना की जय हो जय हो जय हो। जिनेन्द्र परमात्मा का अमृतमय शुद्ध उपदेश। वो बहुत सरल सी बात कहते हैं जिनेन्द्र देव। बहुत सरल सी बात बताते हैं सर्वज्ञ परमात्मा। कितनी सरल सी बात बताते हैं? ये इतनी सरल सी बात बताते हैं, इतनी सरल सी बात बताते हैं कि देखो, जो मैं अपने ज्ञान में अनुभव कर रहा हूँ, विलोकम, देखो कितनी सरल बात कह रहे हैं। आप इसकी, इस सरलता का अनुभव नहीं कर सकते।
आप इस सरलता का अनुभव नहीं कर सकते। अर्थात इस सरलता का अनुभव नहीं कर सकते मतलब जो वो कह रहे हैं उसका अनुभव तो कर सकते हो, लेकिन इस सरलता का अनुभव नहीं कर सकते। अर्थात अर्थात तो आप ये नहीं देख सकते, आप इस सूक्ष्म रहस्य को नहीं देख पा रहा है कि वो कितना, अर्थात वो जैसे परिणमित हो रहे हैं, जैसा उनको स्वभाव उत्पन्न हो रहा है, जैसा वो अनुभव वे स्वयं वेदन कर रहे हैं, वे वैसा ही का वैसे ही तो कह रहे हैं। ये उनके लिए कितना सरलता से कह रहे हैं, अर्थात वे वैसे ही हो हैं, वे वैसे ही स्वभाव में लीन हैं, इसलिए वे वैसा ही का वैसा कह रहे हैं। ये सरलता का आप अनुभव नहीं कर सकते, क्यों कह रहा हूँ? अनुभव नहीं कर सकते मतलब आपको ये बात इतनी सूक्ष्मता से पकड़ में नहीं आ रही, अर्थात आपको ये अनुभूति में नहीं घट रहा क्या कि देखो जिनेन्द्र भगवान कितनी सरलता से कह दे रहे हैं, कितनी सरल है उनकी वाणी। अपन तो बहुत लग, बहुत सोचते हैं, बहुत विचार करते हैं कितनी ये सूक्ष्म बात हमें कैसे पकड़ में आएगी, ये सूक्ष्म बात हम कैसे ग्रहण कर पाएंगे, इन सूक्ष्म रहस्यों को हम कैसे जान पाएंगे, हमें ऐसे अंतर्ज्ञान की साधना कैसे समझ में आएगी, ऐसे सूक्ष्म सूक्ष्म रहस्यों को रहस्यों को हम कैसे उद्घाटित कर पाएंगे। कितने नाना प्रकार के विकल्प हैं भैया। इतनी गहराई से आप जो बता रहे हो, ये ये बात हमें कैसे अनुभव प्रमाण होगी, हमारे ज्ञान विज्ञान का अनंत आत्म स्वभाव का अपना अनंत प्रसाद कैसे जागृत होगा। कितने सारे चल सल हैं, कितनी सारी चिंताएं हैं, लेकिन इन सारी शल्यों से, इन सारी चिंताओं से विमुक्त करने वाला, इन सारी शल्यों से, इन सारी चिंताओं से, इन सारी नाना प्रकार की मिथ्या धारणाओं, कर्तृत्व भोक्तृत्व की सारी नाना प्रकार की अवस्थाओं से क्षण भर में मुक्त करने वाला, क्षण भर में अनंत वीर रूप जो आत्मशक्ति है अंतर में विद्यमान, अनंत वीर, अनंत वीर, अनंत वीर, अनंत वीर रूप जो अंतर की आत्मशक्ति है, उस अनंत वीर रूप आत्मशक्ति को उत्पन्न करने वाला। देखो क्या कह रहे हैं गुरुदेव, क्या कह रहे हैं जिनेन्द्र परमात्मा, कितनी सरलता, कितनी सरल भाषा में, कितनी सरलता से, कितने सूक्ष्म और गुण है इसको कह रहे हैं, कितना सरल है उनके लिए कहना। क्या कह दिया उन्होंने, कितनी सरलता से कह दिया कि श्री केवल ज्ञानी परमात्मा ने, अर्थात श्रेष्ठ केवल ज्ञानी भगवान ने क्या कह दिया भैया, क्या कह दिया कि विलोकी तत्वम, अरे जैसा मैं तत्व का अनुभव कर रहा हूँ, जैसा मुझे तत्व का स्वसंवेदन हो रहा है, जैसा तत्व मेरी प्रतीति बरत रहा है, वो तत्व है शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्वम, शुद्धता से प्रकाशित होता हुआ अपना निरंजन निराकार शुद्धात्मा, वह वह तत्व है अपना निरंजन निराकार शुद्धात्म तत्व।
अब बताओ भैया, जिनेन्द्र परमात्मा ने इतनी सरलता से अपने अनुभव में आए हुए, अपने वेदन में चल रहे अनंत प्रकाशवान शुद्धात्म तत्व को कह दिया और उस शुद्धात्म तत्व को अपनी शुद्धात्म तत्व शुद्ध सत्ता में प्रकाशित कह दिया कि मैंने तो ऐसे ही देखा है भैया, मैंने तो ऐसे ही अनुभव किया भैया। देखो जिनेन्द्र परमात्मा, समझो मैं जिनेन्द्र परमात्मा की तरफ से अपनी भाषा में उनकी वाणी जो लिखी है ना, उनकी तरफ से मैं अपनी भाषा में बोल रहा हूँ, क्योंकि जिनेन्द्र भगवान की वाणी का अतिशय है ना कि हर प्राणी को, हर जीव को अपनी अपनी भाषा में समझ में आ जाती है। तो ये समझो कि उनकी दिव्य ध्वनि वहाँ से खिल रही है और अपने आप ही कन्वर्ट होकर आपको आपकी भाषा में बताई जा रही है, आपको आपकी भाषा में समझाई जा रही है और आपको आपकी भाषा में जिन भगवान की वाणी ये कह रही है, सुनो भैया, सुनो भैया कि जैसा मैंने अपने तरु स्वरूप को बिलोका है वो स्वरूप है अपना शुद्ध स्वरूप, और वो शुद्धता से ही प्रकाशित हो रहा है, वो शुद्धता रूपी है, वो शुद्धात्म दर्शन रूपी है, वो शुद्धात्म ज्ञान रूपी है, वो अनंत प्रकाशवान सत्ता, वह पूर्ण शुद्ध बुद्ध परमात्मा स्वरूपी है। देखो भैया, जैसा मैंने अनुभव किया वैसा मैं कह रहा हूँ। अब कोई गुरुदेव से पूछ बैठा कि गुरुदेव आपने जैसा अनुभव किया वैसा शुद्धता से प्रकाशित, शुद्धता से प्रकाशवान, वैसा स्वभाव आपके अनुभव में आ रहा है, वैसा स्वभाव आपकी प्रतीति में बरत रहा है, वैसा वैसा स्वभाव आपके वेदन में बरत रहा है, तो मैं सुन रहा हूँ, मुझे अच्छा लग रहा है आपको बरत रहा है, तो मैं क्या करूँ? तो वो कह रहे हैं भैया कैसी बातें कर रहे हो, कहाँ शल्य शंकाएं पाल रहे हो, वे शुद्धात्म तत्व जो मेरे को शुद्धता से प्रकाशित अनुभव में आ रहा है, जो शुद्धता से प्रकाशित मेरे ज्ञान में जानने में आ रहा है, तुम उवंकार वेदन्ति शुद्धात्म तत्वम, उसका अनुभव करके तो तुम पहली गाथा से ही बाहर निकले थे ना कि वो शुद्ध स्वरूप ही मेरा स्वरूप है। उसकी श्रद्धा करके तो तुम पहली गाथा से ही आगे निकले थे ना कि वो काया के प्रमाण वो ब्रह्म स्वरूप मेरा ही चेतन रूप है, वो अनंत गुणों की माला से गुथा हुआ वो अनंत केवल ज्ञान में मेरे ही स्वरूप है, सम्यक चरणम चैतन्य रूपम, उस चैतन्यमयी प्रकाशवान सत्ता का अनुभव तो तुम पहले ही करके निकले थे। जब जब तुम उसका श्रद्धान, उसका अनुभव पहले से अपने अंतर में लेके बैठे हो, जब ऐसी ध्रुव प्रकाशवान सत्ता का अनुभव तुम पहले से अपने हृदय गर्भ में धारण करके बैठे हो, तो हे भव्य जीव, ये सत्य जो मैं तुम्हें सुना रहा हूँ, ये अनुभव जो मैं तुम्हें सुना रहा हूँ कि वो शुद्ध तत्व, वह शुद्धात्मा मेरे अवलोकन में आने वाला मेरा परमात्मा शुद्धम प्रकाशम, पूर्ण शुद्धता रूप प्रकाशित हो रहा है। तो हे भव्य जीव, जब ऐसे शुद्धता के प्रकाश को जब प्रकाशित होता हुआ देख रहे हो, तो वो शुद्धात्म तत्व, मैंने कह तो दिया, वो शुद्धात्मा का ही प्रकाश है, वो शुद्ध तत्व का ही प्रकाश है। तो भगवान जिस शुद्ध तत्व का आप अनुभव करके बैठे हैं, जिस तत्व का आप श्रद्धान करके बैठे हैं, वो ही तो ये शुद्धता रूप प्रकाशित हो रहा है। ये शुद्धता रूप प्रकाश में और उस तत्व में कोई भेद थोड़ी ना है।
गूढ़ रहस्य की बात है, सूक्ष्म और गूढ़ रहस्य की बात है। जो शुद्ध तत्व शुद्धात्मा है, जिसका वेदन आप करके बैठे हो, जो शुद्ध तत्व शुद्धात्मा है, जिसका श्रद्धान आपके हृदय में, आपके हृदय रूपी गर्भ में निवास कर रहा है, जिसकी स्वानुभूति, जिसका वेदन आपको सहकार रूप, साक्षात्कार रूप बरत रहा है कि हाँ वो सत्ता ही मैं हूँ। श्रद्धा में बरत रहा है ना कि मैं सत्ता ही हूँ, मैं स्वभाव ही हूँ, मैं चेतना ही मात्र हूँ। तो आचार्य जिन तारण तरण देव श्री केवल ज्ञानी परमात्मा की उस दिव्य ध्वनि को अपने तक पहुंचा रहे हैं और कह रहे हैं कि श्री केवल ज्ञानी परमात्मा ने जैसे उस तत्व को विलोका है वैसा तत्व कह रहे हैं। तो गुरुदेव कैसा कह रहे हैं? तो वह शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्वम, कि वह तत्व तो अपने शुद्ध स्वभाव दर्शन ज्ञान रूप ही प्रकाशित हो रहा है। हाँ हाँ देखो कितनी अभूतपूर्व बात है कि वाह, यदि वे सत्य, वे तत्व, वे शुद्धात्म स्वरूप यदि शुद्ध दर्शन ज्ञान रूप ही प्रकाशित हो रहा है तो वो ही अनुभव तो मेरे अंदर में उत्पन्न हुआ था। तो इस समय मेरा आत्मा भी शुद्ध दर्शन ज्ञान रूप प्रकाशित हो रहा है, शुद्ध दर्शन ज्ञान रूप जान रहा है, शुद्ध दर्शन ज्ञान रूप देख रहा है। वह मेरा आत्मा शुद्ध दर्शन ज्ञान रूप ही प्रकाशवान है। उसमें अशुद्धता, कालीमा, कर्म, कसाय, राग द्वेष, परिणाम, ये कर्तृत्व भोक्तृत्व, ये परिणतियां, ये उसमें झलक ही नहीं रही। अर्थात झलक नहीं रही, अर्थात अर्थात ये उसकी रुचि का विषय नहीं है, ये उसके स्वभाव का विषय नहीं है, ये उसकी स्वभाव की स्वयं की जाति नहीं है। ये सब तो उस उस ज्ञान में सब कुछ है, सब क्षणभंगुर है। और वह ज्ञान तो अपने ध्रुव ज्ञायक स्वभाव को रुच रहा है। देखो देखो, देखो प्रकाशवान अनंत सत्ता, चारों ओर होता हुआ प्रकाश। भैया चारों ओर होता हुआ प्रकाश अर्थात क्या है? सफेद है, काला, नीला। अरे नहीं रे, चारों ओर जानने देखने रूप प्रकाश। भाई क्या जानने देखने रूप? पर पर्याय को। अरे नहीं, जो पर पर्याय जिसमें झलक रही है वह ज्ञायक सत्ता को जानने देखने रूप। आ वो शुद्धता से प्रकाशित होता हुआ, वे शुद्ध ध्रुव प्रकाशवान, वे चैतन्यमय स्वरूपी, शुद्धात्म स्वरूपी तो मेरा स्वरूप है जो इस समय शुद्धता से प्रकाशित हो रहा है। भाई प्रकाश को हम कैसे जाने? अरे प्रकाश को जानने के लिए प्रकाश ही तो जानेगा। प्रकाश को जानने के लिए आपको जानने का विकल्प होना चाहिए। प्रकाश को जानने के लिए यहाँ आचार्य जिनदेव जो तारण तरण देव जो कह रहे हैं, वे सत्य को आप सुनो तो कितनी गंभीरता से सुनो, इतनी गंभीरता से सुनो कि वो क्या कह रहा है, क्या कि केवल ज्ञानी परमात्मा को जो अवलोकन, जो वेदन है, जो अनुभूति है, वही वेदन शुद्धात्मा का स्वरूप है। और वो शुद्धात्मा का स्वरूप अभी इस, इस क्षण शुद्धात्मा में स्वयं शुद्ध रूप प्रकाशित हो रहा है।
अब देखो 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 देखो, यदि तुम वह शुद्धात्मा हो, यदि तुम अपने अंतर में अपने आप शुद्धात्म स्वभाव को स्वीकार कर रहे हो तो इस समय, इस क्षण ही तुम्हारा शुद्धात्मा उस अनंत शुद्ध प्रकाश रूप प्रकाशित हो रहा है। तुम्हारा शुद्धात्मा, तुम्हारा चैतन्यमयी परमात्मा, तुम्हारा अतीन्द्रिय आनंदमयी शुद्ध ध्रुव वीतराग स्वरूप परमात्मा इस क्षण ही तुम्हारे अंतर में अनंत शुद्धता से प्रकाशित हो रहा, अनंत शुद्धता से प्रकाशित हो रहा है, अनंत शुद्धता रूप प्रकाशित हो रहा है, जिसमें शुद्धता ही है, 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 जिसमें शुद्धता ही है, ध्रुवता ही है। भैया ये राग देश, अरे भगवान, ये तो उसकी प्रतीति का विषय ही नहीं है, ये तो उसकी रुचि का विषय ही नहीं है। देखो देखो, बहुत सूक्ष्म रहस्य, देखो गुप्त बात है, गुप्त बात है, जरा ध्यान से सुनो। अरे ज्ञानी के ज्ञान में, अर्थात आत्मश्रद्धा जिसे है, तत्व का रुचिया जो जीव है, उस ज्ञानी की रुचि में, उस ज्ञानी की रुचि में अपने ज्ञान स्वभाव रूप सत्ता ही झलकती है, शुद्धता से प्रकाशित होती हुई सत्ता ही रुचि वकर होती है। तो जब उसके रुचि में, अर्थात उस रुचि अर्थात होता पुरुषार्थ, रुचि अर्थात होता उसकी दृष्टि जहां वो देख रहा है, जहां वो आगे बढ़ रहा है, जब उसकी रुचि में, जब उसकी दृष्टि में अपनी ज्ञायक सत्ता ही रुचती है, तो भगवान ऐसी रुचि की प्रकटता होने से उस शुद्ध प्रकाशित शुद्ध ज्ञान ही उसकी दृष्टि का विषय रहता है। बाकी ये जो राग द्वेष कसा है ना, ये जो विकारी विभाव है ना, ये सब तो उसकी चेतना से भिन्न नजर आते हैं अपने आप, अपने आप ही भिन्न भिन्न करने नहीं पड़ते, ऑटोमेटिकली भिन्न नजर आते हैं कि भिन्न ही है। हम्म, भिन्न करना नहीं है, भिन्न होना नहीं है, भिन्न निर्णय करना नहीं है। निर्णय करने की भूमिका प्रथम भूमिका रहती है साधक की, निर्णय के बाद की बात है ये। निर्णय की मजबूती हो जाने के बाद ज्ञानी साधक की बात है, ज्ञान की बात है कि क्यों देखो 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 क्या हो रहा है, शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्व, वो तत्व शुद्धता से प्रकाशित जानने में आ रहा है। किसने पूछ लिया कहाँ जानने में आ रहा है, तो उन्होंने कहा अरे ये देखो सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, सम्यक ज्ञान की परिणति में, सम्यक ज्ञान के आचरण में वह अनंत सुख रूप जानने में आ रहा है। अब इस बात को समझो, भाई सम्यक ज्ञान के आचरण में सुख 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 रूप में जानने में आ रहा था, अर्थात जहाँ ज्ञानी को अपने शुद्ध प्रकाशवान तत्व को देखने की रुचि होती है, शुद्ध वीतराग ध्रुव सत्ता को देखने की रुचि होती है, जहाँ ज्ञानी के ज्ञान में ऐसा शुद्ध स्वरूप ज्ञायक ज्ञान विज्ञान में स्वभाव, जहाँ ऐसा शुद्ध स्वरूप ज्ञायक ज्ञान विज्ञान में सत्ता, जहाँ ज्ञानी के ज्ञान में ऐसा शुद्ध स्वरूप ही रुचिकर हो जाता है, शुद्ध स्वरूप मात्र रुचिकर हो जाता है। उस ज्ञानी को, उस ज्ञानी साधक को, उस श्रावक को ऐसा ध्रुव स्वभाव रुचिकर हो जाने से, ऐसा ध्रुव स्वभाव रसवंता हो जाने से, ऐसा ध्रुव स्वभाव इष्ट हो जाने के कारण से उस ज्ञानी के ज्ञान में सम्यक्त चरणम, अर्थात जो उसके ज्ञान में सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, उसके ज्ञान में सच्चा जो ज्ञान का आचरण है, जो सच्चे ज्ञान का जो आचरण है, जो सम्यक ज्ञान का जो आचरण है, वह आचरण उत्पन्न हो जाता है, अर्थात ज्ञान ज्ञान स्वभाव रूप अपनी विशुद्धता को देखने लगता है। ज्ञान ज्ञान स्वभाव रूप अपनी रुचि को देखने लगता है, अपनी ज्ञान स्वभाव रूप रुचि से ज्ञान स्वभाव को देखने लगता है। जहाँ ज्ञान ज्ञान स्वभाव की रुचि से अपने ज्ञायक ज्ञान स्वभाव को देखने लगता है तो चरणंत सुख्यम, उसका अनंत सुख में आचरण होने लगता है। तुरंत तत्काल वे अपने चरणंत सुख्यम, वे अपने सुख का वेदन करने लगता है, निर्विकल्प आनंद का वेदन करने लगता है। निर्विकल्प हो, हो, हो या नहीं हो इसकी चर्चा नहीं चल रही अभी। निर्विकल्प आनंद स्वरूप में आत्मा हूँ, ऐसे आत्मिक आनंद का रस उसे आने लगता है, ज्ञान धारा का रस आने लगता है। आत्मिक आनंद की ज्ञान धारा उत्पन्न हो जाती है, आत्मिक आनंद का रस रस उत्पन्न हो जाता है। और जिनकी विशेष भूमिका रहती है उन्हें निर्विकल्पता भी हो जाती है, और विशेष दशा रहती है सदुपयोग भी हो जाता है। ये तो अपनी अपनी भूमिका पात्रता की बात है। अभी यहाँ अपनी भूमिका में ज्ञान अमृत का उपभोग प्रारंभ हो जाता है। आ हा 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 जय हो, ये ऐसा शुद्ध प्रकाशवान में अतीन्द्रिय आनंद स्वरूप परमात्मा हूँ। ऐसा आत्मिक रस झड़ने लगता है, ऐसा स्वाभाविक आत्मिक ज्ञान स्वभाव रूप रस झड़ने लगता है। और ऐसे अतीन्द्रिय आनंद रस में, ऐसे आत्मिक अतीन्द्रिय आनंद रस में वह आत्मा अपने परमात्मा स्वभाव का, अपने अतीन्द्रिय सूक्ष्म स्वभाव का वेदन करता हुआ अपने परम आनंद में निमग्न रहता। परम आनंद में, परम आनंद में क्या हा, ये है मेरा शुद्ध आनंद, यह है मेरा शुद्ध आनंद, यह है मेरा सूक्ष्म ध्रुव स्वभाव, यह है मेरी सूक्ष्म ध्रुव चेतना, मैं तो ज्ञान आनंद स्वरूप हूँ, ज्ञान आनंद पिंड स्वरूप हूँ। ऐसा रस झरने लगता है उस ज्ञानी जीव को, अपने हृदय में, अपनी अंतरात्मा में ऐसा रस झरने लगता है, शुद्धता का रस, आ सुख का रस, सुख का रस। कैसे कैसे ज्ञानम, सच्चे ज्ञान में जहाँ ज्ञान का आचरण, कहा ना रुचि उसे स्वभाव की है, स्वभाव की रुचि होने से, ज्ञान में ज्ञान रूप स्वभाव की रुचि होने से पर पर्याय की ओर उसका रुझान ही नहीं जाता, कर्म मलों को देखने की ओर उसका रुझान ही नहीं जाता, और पर वर्तमान अवस्थाओं पर्याय को देखने के लिए उसकी रुचि नहीं जाती। उसकी रुचि तो सम्यक्त में अपने ज्ञान स्वभाव रूप आचरण करके अपने सुख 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 सुख, अपने चेतनता के सुख को भोगने की रहती।
सूक्ष्म सी बात है, थोड़ी सी थोड़ी सी सूक्ष्म सी चर्चा है, थोड़ी सी थोड़ी सी गहराई की बात है, लेकिन इस गाथा का सार यही है। इस गाथा की गहराई यही है कि उसे अपने ज्ञानमय सम्यक्त में आचरण करना रुचता है। सच्चे ज्ञान में, सच्चे ज्ञान में। सच्चा ज्ञान क्या है? जो ज्ञान स्वभाव रूप है, चैतन्य आनंद रूप है, चैतन्य आनंद ही जिसमें बरत रहा है, जो ज्ञान अपने ज्ञान स्वभाव के भेष को धारण किया हुआ है, सच्चे ज्ञान के भेष को धारण किया हुआ है, अर्थात जो ज्ञान अपने ज्ञान रूपी अपनी प्रतीति को बनाए हुए है, जो ज्ञान अपने ज्ञान रूपी स्वरूप में आचरण को अपने रूप बनाए हुए है, बनाए हुए अर्थात ज्ञान से ज्ञान की रुचि को रखे हुए है, ऐसा ज्ञान जो ज्ञान विज्ञानमय ज्ञाता दृष्टा स्वरूप सर्वत्र जगत को प्रकाशित कर रहा है, शुद्धता से प्रकाशित हो रहा है, वे शुद्धात्मा में प्रकाशित शुद्ध ज्ञान, वे शुद्ध ज्ञान ही सच्चा मेरा रूप है। बस सम्यक ज्ञानम। ऐसा जो ज्ञान जान रहा है, ऐसा जो ज्ञान ऐसे शुद्ध प्रकाशवान सत्ता से एकत्र कर रहा है, ऐसा जो ज्ञान अपने शुद्धात्म स्वभाव से एकत्र कर रहा है, वह ज्ञान चरणंत सुख्यम, सुख में आचरण कर रहा है। थोड़ी सी गहरी बात है, सूक्ष्म बात है, थोड़ा सा उपयोग लगाओ जिन भगवान के वचन है। जो ज्ञान ऐसे सूक्ष्म अपने अतीन्द्रिय शुद्ध प्रकाशवान ज्ञायक वीतराग स्वभाव से एकत्र कर रहा है, अपने सूक्ष्म अतीन्द्रिय ज्ञान विज्ञान में स्वरूप से एकत्र कर रहा है, अपने सूक्ष्म अतीन्द्रिय वीतराग परम पद से जो ज्ञान एकत्र कर रहा है, ऐसे वीतराग परम पद से अपने ऐसे सूक्ष्म स्वभाव से एकत्र करने वाला ज्ञान, अपने ध्रुव स्वभाव से एकत्र करने वाला ज्ञान, वह ज्ञान ही, वह ज्ञान ही क्या कर रहा है भैया? वह ज्ञान ही सम्यक्त में आचरण कर रहा है। देखो सम्यक्त ज्ञान, वह ज्ञान ही सच्चा ज्ञान में आचरण कर रहा है, चरणंत आचरण कर रहा है, काय में? सुख में। क्योंकि भैया अब भैया ये बताओ, ज्ञान में आचरण कर रहा है तो सुख क्यों है? अरे भगवान जी, ज्ञान ही सुख रूप सत्ता है ना, ज्ञान स्वभाव ही सुख रूप सत्ता है ना। देखो दुख कब तक था? तब तक अज्ञान में आचरण था, कर्ता में, भोक्ता में, उठाने वाला में, रखने वाला में, धरने वाला में, करने वाला में। जब तक इन भाव, अज्ञान भाव में एकत्र था कि तू करने वाला या मैं करने वाला, तूने ऐसा क्यों किया या मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, जब तक पर में कर्तत्व था, एकत्व था, करने भोगने की बात थी, तब तक अज्ञान प्रमाण दुख था। लेकिन भगवान जी जहाँ अकर्ता हूँ, अभोक्ता हूँ, सिद्ध स्वरूपी हूँ, और ऐसे ही शुद्ध प्रकाशवान स्वभाव की रुचि बरत रही है, शुद्ध स्वभाव प्रकाशवान स्वभाव में आचरण बरत रहा है, वहां आचरण में सुख है, वहां आकुलता थोड़ी ना है।
वहाँ द्वंद्व थोड़ी ना है, वहाँ भेद प्रभेद थोड़ी ना है, वहाँ अज्ञान कर्म धाराएँ थोड़ी ना है, वहाँ रागादि प्रपंच थोड़ी ना है। फिर क्या है? वहाँ सहज बरतता हुआ आनंद है। कि भाई सहज बरतता हुआ कैसा आनंद है? शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्व, अपने शुद्धात्म स्वरूप का सहज बरतता हुआ आनंद है। अपने शुद्धात्म स्वभाव की सहज डुबकी है, अपने शुद्धात्म स्वभाव का सहज वर्तना है। या मैं तो आनंद हूँ, आनंद हूँ, आनंद हूँ, आनंद हूँ, आनंद कंद सच्चिदानंद हूँ, मेरा स्वभाव तो ज्ञान स्वभाव रूपी है। अच्छा इत, बताओ, इतने दिन से भेद ज्ञान की चर्चा सुन रहा है, इतने दिन से भेद ज्ञान कर रहा है, इतने दिन से तत्व निर्णय समझ रहा है, इतने दिन से जीव जुदा पुद्गल जुदा का मंत्र रट रहा है, इतने दिन से इतनी सारी चर्चाएँ सुन रहा है। अच्छा एक बात बता दो, सच्चे हृदय से बात बता दो कि ज्ञान में इसे ज्ञायक स्वभाव मात्र को रख लखने की लखने की रुचि है अपने स्वभाव अनुरूप, शुद्ध प्रकाशवान सत्ता अनुरूप, शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म। क्या ऐसे शुद्धात्म स्वभाव को लखने की रुचि है? क्या ऐसे शुद्धात्म स्वभाव को धारण करने की रुचि है कि मैं ज्ञायक ज्ञान रूप सत्ता मात्र शुद्धता से प्रकाशित, जिसमें कोई कर्मल नहीं है, जिसमें कोई कर्म बंध नहीं है, जिसमें कोई विकल्प नहीं है, जो इस समय निर्विकल्प आनंद रूप शुद्धता से प्रकाशित हो रहा है, वह शुद्ध आत्म स्वरूप, वह ज्ञायक सत्ता ही मेरा रूप है। क्या है ऐसे प्रकाशवान स्वभाव को रुचन रुचने की रुचि? रुच रुच के, जैसे जैसे कि कोई भोजन अच्छा लगता है ना, प्रिय अच्छा लगता है ना, बाहर में कोई वस्तु अच्छी लगती है ना, तो उस वस्तु के लिए रुच रुच के जीव अपने आप ही हा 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 हा, कितनी बढ़िया, कितनी बढ़िया, कितनी बढ़िया, कितनी बढ़िया, ऐसा नहीं ऐसा, ऐसा नहीं ऐसा, ऐसा नहीं ऐसा, ऐसा नहीं ऐसा, फट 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 सब पूरे पूरे समय शक्ति उपयोग में ही चाहता है, पूरी दृष्टि में ही चाहती, पूरे विकल्प में ही चाहते हैं, पूरे विचार में ही लग जाते हैं, ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही, हाँ हाँ देखो देखो गया, देखो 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 देखो, शुद्धात्मा शुद्धात्मा शुद्धात्मा, मेरा ज्ञायक स्वरूप, मेरा ज्ञान स्वभाव, मेरा प्रकाशवान ज्ञान स्वभाव, मेरा आनंद कंद सच्चिदानंद स्वरूप। जैसे ही ऐसे ज्ञान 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 ज्ञान, अरे ज्ञान ज्ञान ज्ञान, जहाँ ऐसे ज्ञान ज्ञान की ज्ञान ज्ञान रूप रुचि जाती है, वहाँ का आचरण है। ये ज्ञान देखो सम्यक ज्ञानम, उसे सम्यक ज्ञान कहते हैं। ये ज्ञान ज्ञान, ये ज्ञान ज्ञान, ये ज्ञान ज्ञान, ऐसे सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, ऐसे सम्यक ज्ञान में चरण करना ही अनंत सुख है, अनंत सुख का कारण है। ज्ञान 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 ज्ञान, अरे अनंत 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 प्रकाशित होता हुआ अपना अनंत ज्ञायक ज्ञान में स्वरूप, जहाँ कोई पर पर्याय नहीं है, जहाँ कोई पर परिणमन नहीं है, जहाँ कोई पर पर पर्याय भाव नहीं है, जहाँ कोई पराधीनता और कोई भी अज्ञानता नहीं है, जहाँ एक स्वतंत्र है, स्वाधीन और निरपेक्ष ध्रुव सत्ता मात्र है बस।
ध्रुव सत्ता, एक निरपेक्ष ध्रुव ध्रुव सत्ता मात्र है। और कुछ रुचि नहीं रहा। जैसे जहाँ देखो देखो, जहाँ अपनी रुचि होती है अपन वहीं रहते हैं ना, अपने को वही कार्य करते हैं ना, ऐसी ज्ञान की रुचि पूर्ण रूपेण अपने ज्ञायक स्वभाव की ओर हो गई ना, इसलिए ज्ञान ध्रुव ज्ञान स्वभाव के अलावा किसी को देख ही नहीं रहा, किसी को मान ही नहीं रहा, किसी को स्वीकार ही नहीं कर रहा, किसी को एंट्री नहीं दे रहा वो। स्वभाव अनुरूप रुचि हो गई ना उसकी। देखो, पानी को गैस से नीचे उतार दो, वही अपने आप ही ठंडा होने लगा ये तो। अपने आप ठंडा होने लगा भैया ये तो। भैया तो अपने आप ठंडा होने लगा, इसे रोको रोको रोको, ठंडा होने लगा ये तो उसे ढाको, मूंदो, कुछ करो, कुछ भी कर दो, कितने बंधन डाल दो, लेकिन गर्माहट से अलग हो गया है तो भैया आप उसे चारों तरफ़ से पेक भी कर दो तो भी वो धीरे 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 धीरे, वो एक दिन में नहीं, चलो भैया एक दिन बड़ी बढ़िया भैया चौबीस घंटे बाटल में गर्म रहेगा, एक दिन में नहीं। भैया ये अड़तालीस घंटे तक वाली बाटल में रख दो, अड़तालीस घंटे बड़ा गर्म, भैया ये ये दो घंटे, ये अड़तालीस घंटे वाली नहीं, ये भैया आठ दिन वाली बाटल में रख दो, एक हफ़्ते वाली बाटल में रख दो, इसे एक हफ़्ते तक गर्म रहेगा। लेकिन भैया उस एक हफ़्ते वाली बॉटल में भी वो धीरे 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 करके अपने स्वभाव रूप ठंडा हो ही रहा है ना, वो तो अपनी शीतलता को उपलब्ध हो ही रहा है ना, अपनी अतीन, अपनी आनंद में सत्ता में, अपनी शीतल सत्ता में विलस ही रहा है ना। अरे भगवान, ए भगवान, एक बार देखो तो, एक बार अनुभव तो करो। ऐसे ही शुद्धात्म स्वभाव की अनुभूति जिसको हो गई, वीतराग परम वीतराग ज्ञान विज्ञान में स्वभाव का वेदन जिसको हो गया, ऐसे ध्रुव ज्ञान विज्ञान में स्वभाव की रुचि जिसके अंतर में उत्पन्न हो गई, ऐसे रुचि रखने वाला ज्ञान। देखो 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 देखो, एक गुरुदेव कह रहा है, वो ज्ञान में जो ज्ञान झलक रहा है, वो ज्ञान में जो ज्ञान स्वभाव की रुचि आ गई है, ज्ञान में जो ज्ञान स्वभाव, ज्ञान ज्ञायक स्वभाव रुच गया है, वह ज्ञान वही कितने कितने दिन के कर्मोदय के बीच में रखना है बताओ, कितने साल के कर्मोदय के बीच में रखना है बताओ, कितने भाव के कर्मोदय के बीच में रखना है बताओ, उन भावों के कर्मोदय के बीच में रहता हुआ भी वह ज्ञान तो अपने ज्ञान आनंद स्वभाव रूप, अपने सुख स्वभाव रूप ढल ही रहा है। उसका स्वभाव ही ऐसा है, अपने जैसे पानी अपने में शीतल हो रहा है, वैसे ज्ञान अपने में स्वयं की रुचि से स्वयं ज्ञान रूप ढल रहा है, हम्म, स्वयं आनंद रूप ढल रहा है, स्वयं अपने आप ही पर पर्याय से भिन्नता रूप ढल रहा है, अपने आप ही पर पर्याय भिन्नता जानने में आ रहा है, और ज्ञान ज्ञान आनंद रूप सुख रूप। देखो प्रमाण है एक गाथा, देखो सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, वह ज्ञान अपने आप ही सम्यक ज्ञान के आचरण रूप ढल रहा है, सुख रूप ढल रहा है, ऑटोमेटिकली शीतलता आ रही, पानी इस गर्माहट से अलग होते अपने आप ही शीतल हो रहा है।
लेकिन पानी को तो संयोगात्मक अवस्था से अलग करना पड़ेगा तो शीतल हो रहा है। वो तो एक देश पुद्गल जड़ उदाहरण है। लेकिन भैया, ज्ञान तो स्वभाव से ही ज्ञान आनंद रूप है, ज्ञान आनंद स्वरूप है। कर्मों से अलग होने के बाद ही तो पूर्ण शुद्ध हो जाएगा। अरे लेकिन अभी यदि कर्मों के बीच में भी है तो भी यदि इस ज्ञान को अपने ज्ञान स्वभाव का जो बोध आ जाए, जो गुरु महाराज कह रहा है ना कि श्री केवलम ज्ञान विलोकी तत्वम, जो गुरु महाराज बता रहे हैं कि केवल ज्ञानी परमात्मा को कैसा अनुभव हो रहा है। यदि ऐसे केवल ज्ञानी परमात्मा के अनुभव को स्वीकार कर ले कि ऐसा शुद्धता से प्रकाशित होता हुआ मेरा भी शुद्ध आत्मा है, जैसे यदि ज्ञान ज्ञान रूप अपनी वर्तना को जान ले तो वह ज्ञान अपने आप ही शीतल होता जाएगा। शीतल होता जाएगा मतलब स्वयं ज्ञान अनुरूप ढलता जाएगा, ज्ञान अनुरूप उसका पुरुषार्थ चलेगा, और ज्ञान अनुरूप ऐसा पुरुषार्थ चलने से वह ज्ञान स्वयं ही सम्यक्त सुखम, अर्थात ये देखो इस गाथा से देखो, सम्यक्त चरणम सुख्यम, अपने आप ही वह ज्ञान सम्यक्त में आचरण करता हुआ सुख को प्राप्त करता रहे, अपने आप ही सुख में ढलेगा, अपने आप ही सुख में ढलेगा। अकर्ता अभुक्ता अतीन्द्रिय आत्मा चेतन रूप सुख सुख सुख, अतीन्द्रिय वर्तता हुआ सुख सुख सुख, अनंत सुख, अत्यंत अनंत अतीन्द्रिय सुख, अनिंद्रिय सुख, इंद्रियों से अतीत सुख, एकदम सुख, पूर्ण सुख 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 सुख, ज्ञान ढलेगा अपने आप ही। ये चैतन्य की महिमा है, चैतन्य चमत्कार की महिमा है। इसलिए तो गुरुदेव कह रहा है कि शुद्धम प्रकाशम, अरे वो प्रकाश तो हर तरफ फैला हुआ है, शुद्धता से फैला हुआ है। वे शुद्धात्ममयी, जो शुद्ध स्वभावमयी, जो शुद्धात्ममयी, जो अनंत प्रकाश है, वह प्रकाश तो चारों ओर फैला हुआ है, वह प्रकाश तो चारों ओर बिखरा हुआ है। लेकिन जो ज्ञानी उस प्रकाशवान प्रकाश रूप प्रकाशित ध्रुव शुद्ध सत्ता को जो अपने में ही प्रकाशित जान रहे हैं, वे सम्यक ज्ञानी अनंत सुख में आचरण कर रहे हैं, चरण आचरण कर रहे हैं, अपने ज्ञान के ज्ञान में सुख का वेदन कर रहे हैं, ज्ञान में ज्ञानानंदमय स्वरूप के आनंद का वेदन कर रहे हैं। उन्हें अपने ज्ञान उपयोग की गहन धारा, आत्म स्वभाव की धारा उत्पन्न हो गई है। उस ज्ञान धारा में वह निमग्न अपने ज्ञानानंद ज्ञान विज्ञान स्वभाव का ही अतीन्द्रिय रसपान कर रहा है। ऐसा आनंद, ऐसा आनंद किनके पास है भैया? ऐसा आनंद अरे उन योगियों के पास जो श्री केवल ज्ञानी परमात्मा के अनुभव को अपने अनुभव में स्वीकार करके बैठ चुके हैं। जैसा वे वेदन कर रहे हैं वैसा ही शुद्धात्मा का स्वभाव मेरा है, वैसे ही प्रकाश मेरा है। जो ऐसे अनुभव को अपने ज्ञान में स्वीकार कर रहे हैं, ऐसे अनुभव को अपने ज्ञान में देख रहे हैं, वे ज्ञानी सम्यक में सत अनंत सत्ता में आचरण कर रहे हैं।
सम्यक में अनंत रूप सत्ता में आचरण कर रहे हैं, अपने सुख में आचरण कर रहे हैं। सुख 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 सुख, अनंत सुख, ध्रुवता ध्रुवता का ध्रुव सत्ता का अनंत सुख, ऐसे ज्ञान विज्ञान में स्वभाव का अनंत सुख, सुख का वेदन कर रहा है, शाश्वत सत्ता के सुख का वेदन कर रहा है। भैया ये किसके ये ऐसे वेदन करने वाले सम्यक दृष्टि साधक, ये ऐसे वेद अनुभव करने वाले सम्यक दृष्टि ज्ञानी साधकों का जीवन क्या है? तो आचार्य देव कह रहे हैं, इस शंका इस, इस शंका नहीं, इस जिज्ञासा के समाधान में कह रहे हैं, ऐसे अनंत सुख का वेदन करने वाले जीवों का जीवन है तत्वार्थ साधम। उनका एक ही, उनके जी, उनके जीवन में एक ही लक्ष्य है, उनके जीवन में सिर्फ एक ही कार्य है, उनके जीवन में सिर्फ एक ही पुरुषार्थ सद रहा है, उनकी दृष्टि में सिर्फ एक ही तत्व आ रहा है, वो है तत्वार्थ, अपना प्रयोजनभूत स्वरूप। वह तत्व का अर्थ अपना प्रयोजनभूत स्वरूप, वे साधम, उसी की श्रद्धा, उसी की आस्था, उसी की आराधना, उसी की वंदना, उसी की पूजा करते हुए वह श्रावक, वह ज्ञानी अपने प्रयोजनभूत अर्थ को साध रहे हैं। उनके जीवन में ये चल रहा है ना, उनके जीवन में राग राग चल रहा, ना उनके जीवन में देश चल रहा, ना उनके जीवन में कसाय चल रही। उनके जीवन में वह अपना अतीन्द्रिय जो प्रयोजनभूत स्वभाव है, वह अपना अतीन्द्रिय प्रयोजनभूत स्वभाव सद रहा उनके जीवन। अपना अतीन्द्रिय प्रयोजनभूत स्वभाव सद रहा उनके जीवन। तत्वार्थ की साधना में लगे हुए भगवान, वे भगवान अपनी भगवत सत्ता को उजागर करने में लगे हुए हैं। उजागर तो उनके अंतर में है ही, लेकिन अब ज्ञान ज्ञान रूप अपने आप ढल रहा है ना। देखो कर्तत्व का भाव नहीं है यहाँ, कर्तत्व का परिणमन नहीं है। ज्ञान तो स्वयं शीतल हो रहा है ना, ज्ञान तो स्वयं ज्ञान स्वभाव रूप ढल रहा है ना, तो उनका ज्ञान स्वयं भी ज्ञान रूप होने के कारण से स्वयं भी स्वभाव रूप केवल ज्ञान रूप ढल रहा है। अब अपन लोग कह रहे हैं कि वो अपने पुरुषार्थ में लगे हुए हैं, वो अपनी तत्वार्थ की साधना में लगे हैं। सत्य बात तो ये है कि उनकी दृष्टि में अपना प्रयोजनभूत अर्थ ही सदा सदा ही हुआ है, सदा ही हुआ है, सदा ही हुआ है। तो अब उनकी दृष्टि में अपना प्रयोजनभूत अर्थ स्वभाव सदा होने के कारण से वह ज्ञानी साधक इस तत्वार्थ की साधना में स्वयं निमग्न है। आकर्तत्व आत्मभुक्तत्व रूप अपने ज्ञान से ज्ञानानंद में निमग्न है। तम दर्शनेत्वम, जैसे वे अपने में निमग्न है तम दर्शनेत्वम, वैसे तुम ऐसा दर्शन खुद कर लो। अब श्रोताओं से कह दिया उन्होंने, जैसे वे आनंद में अतीन्द्रिय में लीन है तम दर्शनेत्वम, वैसे ही लक्षण तुम अपने में देख लो, वैसे तत्व को तुम देख लो, वैसे तत्व को तुम अवलोक लो, वैसे तत्व मैंने तुम्हें दिखा दिया है, जैसा केवल ज्ञानी परमात्मा ने देखा है, जैसा केवल ज्ञानी परमात्मा ने साधा है, वैसे तत्व मैंने तुम्हें दिखा दिया है। यही तुम ऐसे तत्व को, ऐसे स्वभाव को तुम स्वयं में देख लोगे तो भगवान जी तुम भी सम्यक ज्ञानी कहला जाओगे।
तुम भी सच्चे ज्ञानी हो जाओगे और सच्चे ज्ञानी हो जाओगे तो कसायों से का भाव टूट जाएगा, राग देश का भाव टूट जाएगा, इधर उधर की बदगल पर्याय अवस्थाओं को देखने का भाव छूट जाएगा, संसार का शरीरों का पर्याय परिणमन देखने का भाव छूट जाएगा, भय सल चिंताएँ छूट जाएँगी और अपना जो शुद्ध प्रकाशवान स्वरूप है वे अपनी दृष्टि में उजागर होके आ जाएगा। सीधी सी बात है, जो अपना अतीन्द्रिय आनंदमय सूक्ष्म स्वभाव है वह आपके आनंद में उज्जवल हो जाएगा, आपकी अनुभूति में जयवंत हो जाएगा, आपके रोम रोम से आत्मा के प्रदेश प्रदेश से जयवंत हो जाएगा। और भगवान जी जो पीड़ादायक संयोग है, जो कष्टकारी संयोग है, जो संसार अनिष्ट भाव रूप संयोग है, वे संयोग आपके पास से अपने आप ही बिला जाएँगे। आपको हटाने नहीं पड़ेंगे, लेकिन आपको उन, उनसे दूर नहीं होना पड़ेगा, आपको उनसे अलग नहीं होना पड़ेगा उन संयोगों से। वह संयोग अपने आप छूट जाएँगे, वह संयोग अपने आप बिला जाएँगे, वह संयोगात्मक दशा अपने आप ही टूट जाएगी, छूट जाएगी, वे संयोगात्मक सारी प्रपंच अपने आप ही मिट जाएँगे, क्षीण हो जाएँगे और अंतर से बरतता हुआ अतीन्द्रिय आनंद उपलब्ध हो जाएगा। हा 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 जय हो कि वो अनंत शुद्ध प्रकाशवान मेरा स्वरूप जयवंत है, जयवंत है और जयवंत है। यह आत्म आत्म सम्यक दृष्टि ज्ञानी साधक जो सम्यक दृष्टि है उनकी महिमा है। सम्यक दर्शन को प्राप्त करने वाले, अपने आत्म अनुभव को, सच्चे स्वभाव को, श्रद्धान को उत्पन्न करने वाले ज्ञानी साधकों की महिमा है ये, कि उन्हें ऐसा आनंद बरतता हुआ दिखता है। केवल ज्ञानी परमात्मा के द्वारा जो तत्व कहा है वो उनको अनुभूति से सिद्ध दिखाई देता है, वो उनको शुद्धात्म स्वरूप उनके अनुभव से सिद्ध उन्हें जानने में आता है। वे शुद्धात्म स्वभाव की प्रतीति उन्हें अपने अनुभव से सिद्ध जानने में आती है। वे भेद ज्ञान उनको स्वयं होता है और अपने स्वभाव की रुचि के बल पर होता है। निर्णयात्मक स्थिति नहीं करनी पड़ती उन्हें। उनका ज्ञान ज्ञान रूप जहाँ ढलता जाता है वहाँ अपने आप पर पर्याय भिन्न होती जाती है। रुचि ज्ञान स्वभाव झलकता है, बस प्रगाढ़ता शुद्ध ज्ञान स्वभाव प्रकाशित होता हुआ झलकता है। देखो देखो देखो, इस कमरे में लाइट जल रही है भैया, अब इस कमरे में लाइट जल रही है, कितने बार ये उदाहरण दे चुके, तो कितनी सारी वस्तुएँ झलक रही हैं। अब इन वस्तुओं को झलकते हुए भी यदि कोई पूछे कि भाई प्रकाश कहाँ है बताओ, अब तो उससे पूछो कि ये सोफा दिख रहा है, ये, ये क्या है, तो वो कहेगा ये तो सोफा है। अरे सोफा तो गे है भगवान, दिख रहा है वो तो गे है, लेकिन जो दिखा रहा है वही तो प्रकाश है। प्रकाश तो प्रकाश में ही है, प्रकाश तो प्रकाश में ही है भैया, लेकिन हमें क्यों नहीं दिखता? क्योंकि भैया ये देखो, यही बात पहले कही ना कि उस प्रकाश को देखने की रुचि नहीं है आज तक।
इसलिए क्या है ना, ज्ञान स्वभाव रूप रुचि जिनके पास है, ज्ञायक स्वभाव रूप रुचि जिनके पास है, उन्हें हर घड़ी विकल्प और विकार अर्थात पुद्गल संयोग, पुद्गल संयोगी भाव, वो, वो उनकी दृष्टि का विषय नहीं रहते। वो जो ज्ञायक ध्रुव स्वभाव है, जो प्रकाशवान सत्ता है, शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्वम, वे शुद्धता से प्रकाशित शुद्ध सत्ता वह उनके लक्ष्यभूत लक्ष्य में लक्ष्यभूत रहती है। ऐसी शुद्धात्म सत्ता जिनके लक्ष्य में लक्ष्यभूत होती है, वह सत्य में आचरण करने वाले ज्ञानी साधक वह सम्यक रूप सुख का भोग करते हैं, सम्यक ज्ञान रूप अपने सुख के आचरण का उपभोग करते हैं, सच्चे सुख में आचरण करते हैं, और वे ही तत्वार्थ साधम, वे ही प्रयोजनभूत तत्व को साध सकते हैं, वही प्रयोजनभूत तत्व को साध रहे हैं, वही प्रयोजनभूत तत्व की आराधना में लवलीन है। भैया तम दर्शनेतम, अब जैसे वे अपनी साधना में लवलीन है, जैसे केवल ज्ञानी अपनी साधना में लवलीन है, वैसे ही तुम दर्शनेतम, वैसा ही तुम अभी उस केवल ज्ञान में शुद्ध ध्रुव स्वभाव को अपने अंदर प्रकाशित देखो तो तुम भी वैसे ही हो जैसे केवल ज्ञानी परमात्मा अनंत सुख का वेदन कर रहा है, जैसे केवल ज्ञानी परमात्मा अनंत ज्ञान का अनुभव कर रहा है, जैसे केवल ज्ञानी परमात्मा अनंत सुख स्वभाव का वेदन कर रहा है, वैसे ही तुम हो। तुम में और उनमें कोई भेद नहीं है, तुम में और उनमें कोई अंतर नहीं है। हम्म, बात तो अपनी अपनी रुचि की है, बात तो अपनी अपनी रुचि की है, बात तो अपनी अपनी रुचि की है। भी अपने अंतर में अपने स्वभाव की कितनी रुचि है, अपनी स्वयं की स्वयं में रुचि, स्वयं की स्वयं में रुचि। यदि भैया अपने को अपने चैतन्यमय स्वभाव की रुचि है तो भगवान आत्मा अपने आप ही वो चैतन्यमय स्वभाव बरत रहा है, अपने आप ही वो चैतन्यमय स्वभाव बरत रहा है, और बरतेगा ही, क्यों नहीं बरतेगा, बरतेगा ही। नहीं बरतने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता, नहीं बरतने का तो कोई प्रश्न ही नहीं उठता। वह चैतन्यमय स्वभाव तो अपने में बरत ही रहा है, और प्रकाशवान सत्ता ये शुद्ध आत्मा तो अपने में प्रकाशित हो ही रहा है। बस बात है उस अनंत शुद्ध प्रकाश को, अनंत शुद्ध ज्ञायक स्वभाव को देखने की रुचि आए। वैसे सम्यक ज्ञान में चरण करना, सुख में शरण करना ही मेरा आचरण है। ऐसा आचार्य देव तत्वार्थ की साधना को तम दर्शनेत्तम, तुम्हें दर्शा रहे हैं, तुम्हें पिला रहे हैं, तुम्हें घुट्टी बना के पिला रहे हैं कि ऐसा शुद्ध प्रकाशवान अनंत सुख स्वरूप ज्ञानमय स्वभाव, ये तत्व जो है, प्रयोजनभूत सत्ता जो है, यही तुम्हारी श्रद्धा का विषय है, यही तुम्हारी साधना का विषय है, यही तुम्हारी दृष्टि का प्रयोजनभूत अपना स्वभाव है। बस इसको ही साधो, इसको ही साधो, तम दर्शनेत्तम, तुम्हें बार बार दिखा रहे हैं।
बार बार सत्ता को सर्व सर्व, सर्वमुख करके, सर्वत्र प्रकाशित करके सरी गुरुदेव तुम्हें बता रहे हैं, तुम्हें दर्शा रहे हैं। अब तुम बताओ कि तुम्हें रुचि है या नहीं है उस सत्ता को देखने की। हम्म। तुम्हें भाव है या नहीं है उस स्वरूप को देखने का? तुम्हें अंतर से रुझान है या नहीं है उस शुद्ध स्वरूप को देखने का? ये तुम्हें भाव है, ये तुम्हें रुझान है, ये तुम्हें रुचि है तो भगवान तुम सच्चे श्रद्धानी जीव हो। जो सच्चे श्रद्धान के साथ सच्चे ज्ञान में आचरण करने के लिए पुरुषार्थरत है, जो सम्यक ज्ञान के अंकुरण में अपने अंतर में ही बैठा हुआ है और जिसका ज्ञान अपने आप ही शीतल हो रहा है। अर्थात जिसका जिसको शुद्ध प्रकाशित सत्ता स्वयं में ही जानने में आ रही है, जिसे ऐसी निर्विकल्प विकल्पता को प्राप्त करने का विकल्प भी नहीं है। सहज अपने आप ही सब पर पर्याय परिणमन है रूप जान रहा है, में आ रहे हैं। सब पर पर्याय की झलकन से रुचि अपने आप ही खट खत्म हो गई है। एक स्वभाव मात्र की रुचि बची है बस, स्वभाव मात्र का लक्ष्य बचा है बस। ऐसे स्वभाव मात्र का लक्ष्य और ऐसे स्वभाव मात्र की रुचि हो जाने के कारण से ये सारा संसार अपने आप ही विलीन हो रहा है। हम्म। अब बताओ, स्वयं शांत हो रहा है, स्वयं शांत हो रहा है, अर्थात स्वयं शुद्ध हो रहा है ज्ञान, अपने प्रकाश रूप बरत रहा बरत रहा है, स्वयं सम्यक ध्यान में आचरण करके स्वयं अनंत सुख में विलास कर रहा है। क्यों? स्वभाव अनुरूप रुचि है ना उसकी, इसलिए। अगर स्वभाव अनुरूप रुचि नहीं होती तो भैया फिर विकल्प, अज्ञान विकल्पों में जाता कि इसने ऐसा क्यों कर दिया, ऐसा क्यों हो गया, ये क्या हुआ, दुकान में कितना फायदा हुआ, घर में कितना नुकसान हुआ, ये सब मोह राग देश के परिणाम, रोग हुआ या शोक हुआ या पीड़ा हुई, ये सारे विकल्प अज्ञान विकल्प कब तक? जब तक ज्ञान सच्चे सुख रूप आचरण नहीं कर रहा, जब तक ज्ञान ध्रुव स्वभाव रूप आचरण नहीं कर रहा, जब तक ज्ञान अपने ज्ञायक ज्ञान स्वभाव रूप आचरण नहीं कर रहा, जब तक उसे अपनी शुद्धता प्रकाशित होती हुई नहीं दिख रही, शुद्धता ध्रुवता, मैं तो शाश्वत शुद्ध और ध्रुव हूँ, जब तक उसे ऐसी शाश्वत शुद्धता और निश्चय ध्रुवता प्रकाशित होती नहीं दिख रही, जब तक वह जीव विकल्प कर रहा है, विज्ञानी जीव विकल्प कर रहा है। और जब तक विकल्प करेगा भैया, कर्तत्व का भाव लगाएगा, भोक्तत्व का भाव लगाएगा, कोई भी अपनी अज्ञान मानता को फंसाएगा या कोई भी अज्ञान मानता में फंसेगा, तो भैया उस जीव को आकुलता उत्पन्न हुए बिना रहने वाली नहीं है, आकुलता उत्पन्न हुए बिना रहने वाली नहीं है। आकुलता आकुलता उत्पन्न होगी, नाना प्रकार की आकुलताएं उत्पन्न होंगी, नाना प्रकार की विषमताएं उत्पन्न होंगी। क्यों होंगी भैया आकुलताएं, क्यों होंगी नाना प्रकार की विषमताएं?
भैया इसलिए होंगी क्योंकि वे अपने अज्ञान को अज्ञान रूप ना जान के उसी में एक में हो रहा ना, उसी अज्ञान भाव की रुचि करके बैठा है ना। और अज्ञान भाव की रुचि जिसे होगी वे अन्यानी अन्यान वे अज्ञानी तो अज्ञान में दुख में ही आचरण करेगा ना, उसे सच्चा सुख कहाँ से प्राप्त हो जाएगा? उसे तो कुबुद्धि, कसाय, नाना प्रकार के विकल्प, चिंताएं, यही सब अच्छा लगेगा ना। शरीर शरीर संयोग, राग द्वेष के भाव, उसे सब यही यही रुचेगा ना, क्योंकि अज्ञानी को दुखी होने के लिए अज्ञान परिणाम चाहिए। अज्ञान में उसका सुख है, अज्ञान में उसका दुख है, अनंत संसार अज्ञान में ही तो है। लेकिन ज्ञानी की दशा अलग है ना भैया। ज्ञानी को शुद्ध तत्व का प्रकाश है, ज्ञानी को शुद्धात्म तत्व की रुचि है, ज्ञानी को ज्ञायक ज्ञान स्वभाव की शीतलता उत्पन्न हो गई है, स्वभाव का अनुभव उत्पन्न हो गया है। ज्ञानी का ज्ञान स्वयं शीतल स्वभाव में अपने ध्रुव शुद्धात्म स्वभाव में ढल रहा है। तो ज्ञानी का ज्ञान में तेज निरंतर बढ़ रहा है, निरंतर उसका आनंद बढ़ रहा है, निरंतर उसकी शक्तियां बढ़ रही हैं। क्यों बढ़ रही हैं भैया? अनंत गुण स्वभावी अनंत गुणा परमात्मा स्वरूप है ना, तो उसका अनंत प्रकाश निरंतर बढ़ रहा है। और अज्ञानी का अज्ञानी का निरंतर आवरण, कर्मों के आवरण में ढक रहा है। अज्ञान आवरण, कर आवरण, पुण्य पाप में जैसे कर्म हो रहा है वैसा पुण्य पाप के कर्म में ढक रहा है। अज्ञानी का अज्ञान में आचरण होने से उसका ज्ञान ढक रहा है, जो उसकी स्वभाव रूप चेतना वो ढक रही है। अच्छे से सुनो, बहुत सूक्ष्म चर्चा है, साधारण जीव साधारण चर्चा होती वो नहीं है, ये बहुत सूक्ष्म गहरी बात है। अज्ञानी का अज्ञानी का अज्ञान अज्ञान में आवरण में दब रहा है, और इसे अज्ञान में आवरण में दबने के कारण से उसका ज्ञान निरंतर निरंतर पुण्य पाप के आशा वन से दबता हुआ वे ज्ञान निगोद जाने की तैयारी में है। वे अज्ञान में अज्ञान में होता हुआ वो एक इंद्रिय पर्याय की व्यवस्था बना रहा है। अनंत आवरणों से ढक के, अनंत आवरण, अनंत आवरणों आवरणों में आवृत होके वह अपने पतन के लिए जा रहा है। चाहे तुम उसकी गति देव गति दिखे, चाहे उसे चक्रवर्ती जैसे पद मिल जाए, लेकिन चक्रवर्ती तो हाँ तिरसठ लाख के पुरुषों में होता है, इसलिए उसको नहीं कह रहा है। हाँ चाहे उसे क्या बोलते हैं वो कौन सा पद का है, चाहे उसे रुद्र जैसे बड़े बड़े पद मिल जाए, चाहे उसे इंद्र जैसे बड़े बड़े पद मिल जाए, चाहे वो नोबे ग्रहक चल तक चला जाए, नोबे ग्रहक तक पहुंच जाए, लेकिन भैया ऐसे अज्ञान में अज्ञान की अनुभूति न करने वाला, अज्ञान में अज्ञान में रत होने वाला वह जीव तो हम्म, वह जीव तो क्या करता है भैया, निगोद में जाता है, आवरण को बढ़ाता है, निगोद में जाता है, निगोद में।
निगोद निगोद निगोय निगोय बासामी। कौन भैया, कौन सा जीव? कौन सा जीव निगोद में जाता है? कौन सा जीव निगोद में जाता है? भैया, वह अज्ञान से अज्ञान की अनुभूत न करने वाला, अज्ञान से अज्ञान में रत होने वाला, अज्ञान में अज्ञान में आचरण करने वाला, आवरण बलाते हुए निगोद में जाता है। क्योंकि उसका पानी गर्म हो रहा है ना, गैस पे रहा, गैस का संयोग ही नहीं छोड़ रहा और अपने शीतल स्वभाव को जान ही नहीं रहा। एक उदाहरण है, एक देश शीतलता को ही भूल गया पानी। हम्म। शीतलता को ही भूल गया। ऐसे ही ऐसे ही ज्ञान ज्ञान को ही भूल गया, अज्ञान रूप हो गया, अज्ञान में एकत्र करके बैठ गया, अज्ञान की रुचि लगा के बैठ गया। क्या होगा? स्वभाव से विपरीत परिणमन। परिणमन स्वभाव से विपरीत होगा, बस याद रखना। ज्ञान ज्ञान स्वभाव से बाहर नहीं आएगा, बस परिणमन स्वभाव से विपरीत होगा। और विपरीत स्वभाव से विपरीत होने वाले परिणामन में आकुलता, दुख, संसार, जन्म मरण, नाना प्रकार की नाना प्रकार की क्रियाएँ, ये सब भेद प्रभेद दिखाई देंगे। अब भैया, जिनका ज्ञान ज्ञान रूप शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्वम ऐसी सत्ता को जान रहा है, जिनका ज्ञान ज्ञायक स्वरूप परमात्म स्वरूप सत्ता को पहचान रहा है, जिनका ज्ञान सम्यक ज्ञान में आचरण करते हुए सुख का अनुभव कर रहा है, वह, अरे भैया, जिनका ज्ञान सम्यक रूप आचरण में आचरण कर रहा है, जिनका ज्ञान तत्व तत्व को प्रयोजनभूत जान के तत्व के अर्थ को जान रहा है, तत्व के अर्थ को पहचान रहा है, जो ज्ञान अपने क्या बोलते हैं स्वभाव के दर्शन में लगा हुआ है, तम दर्शनेत्वम, जो ज्ञान अपने ध्रुव स्वभाव के दर्शन में लगा हुआ है, अपने ध्रुव स्वभाव की आराधना में लगा हुआ है, वह ज्ञान वह ज्ञान भैया अच्छे से सुनो, वह ज्ञान सम्यक में आचरण कर रहा है, सुख में आचरण कर रहा है, आवरणों को तोड़ रहा है, कर्म कसायों को तोड़ रहा है, मिथ्या विभाव भाव संस्कारों से मुक्त हो रहा है और स्वयं में ही अंतर में ढलता हुआ, स्वयं के ज्ञायक ज्ञान स्वरूप को देखता हुआ स्वयं सिद्ध मुक्त केवल ज्ञान स्वभाव में प्रकाशित होने वाला है। बस थोड़ी देर में ध्रुव बिंद पद में अनंत केवल ज्ञान रूप प्रकट हो जाएगा, शुद्ध शुद्ध केवल ज्ञान में प्रकट हो जाएगा और लोकालोक को प्रकाशित करने लगेगा। सारे पदार्थ उसके ज्ञेय हो जाएँगे। एक समय में तीन काल तीन लोक सब झलक जाएँगे, शुद्धात्म प्रकाश में प्रकाशित हो जाएगा। अरे तीन लोक तीन काल झलकने के बाद भी देखो उसकी रुचि क्या रहेगी ज्ञान की। जो ज्ञानी की रुचि इस समय है वो ही उस समय केवल ज्ञान में रहेगी। वो केवल ज्ञान में रुचि तो अपने निर्विकल्प स्वभाव का उपभोग की रहेगी, बाकी तीनों लोग झलकेंगे।
और देखो वही लक्षण यहाँ श्रावक को दिखेंगे। क्या कि ये पर पर पदार्थ, ये क्रियाएँ सब ज्ञ तो बनेंगी, ये पर पदार्थ, ये क्रियाएँ सब जानने में तो आएँगी, ये पर पदार्थ, ये पर क्रियाएँ, ये शरीर संयोग और विकल्प जानने में तो अभी संयोग रूप दिखेंगे, लेकिन ज्ञान में रुचि अपने निर्विकल्प स्वभाव की रहेगी, अपने ध्रुव ज्ञायक स्वभाव के सहकार की रहेगी। जैसे केवल ज्ञानी का रुचि पूर्ण रूप निर्विकल्प में लीन होने से उन्हें निर्विकल्पता ही है तीनों लोगों को झलकाते हुए भी, समस्त द्रव्य गुण पर्याय को झलकाते हुए भी उन्हें निर्विकल्पता ही है, परमानंद ही है। ऐसे ही सम्यक ज्ञानी को भी इन तीन लोक तीन काल के परिणमन के बीच में रहते हुए भी साक्षी भाव ही, ज्ञाता भाव ही, अर्थात सुख स्वरूप का वेदन ही, आनंद का वेदन ही है। हम्म, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत सूक्ष्म रहस्य है, ये बहुत सूक्ष्म रहस्य है, बहुत ज्ञान की गहरी गुफा का सूक्ष्म उजाला है ये। लेकिन भगवान इस उजाले को कोई ज्ञानी प्राप्त कर पाएगा बस। हम्म, इस उजियारे को कोई ज्ञानी अपने अनुभव में ले पाएगा कि आ देखो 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 देखो, वो अनंत शुद्धता रूप प्रकाशित हो रहा है मेरा ज्ञान। रुचि, रुचि ऐसे ज्ञान विज्ञान में स्वभाव की, इतनी गहन रुचि, इतनी सूक्ष्म रुचि, इतनी गहरी रुचि, जहाँ मन के मिथ्या सारे पर्याय परिणमन, सारे मिथ्या अभिप्राय मर जाएं, गल जाएं, आग लग जाए और अपने ध्रुव स्वभाव मात्र का अभिप्राय ले जाए, सारी कर्म कालीमाएं जल जाएं, सारे अज्ञान भाव जल जाएं, सारी अस्थिरता टूट जाए और एकमात्र शुद्ध प्रकाशवान चेतन में सत्ता ही दृष्टिगोचर रह जाए। इतनी गहरी, इतनी गहन रुचि, इतनी गहरी अपने ममल ध्रुव स्वभाव की रुचि, इतनी गहरी इष्टता अपने ध्रुव ज्ञायक स्वभाव की, जहां अपना ज्ञान मात्र ज्ञान विज्ञान में ही परिणमित हो और अज्ञान के सारे भाव कचरे की तरह जल जाएं, संयोग से ही छूट जाएं। ऐसा है संभव? अरे रुचि के बल पे है। देखो केवल ज्ञानी को भी संभव है और सम्यक ज्ञानी को भी संभव है और सम्यक दृष्टि को भी संभव है। हम्म, फिर कैसे संभव है? ध्रुव स्वभाव की, अपने ज्ञान स्वभाव की रुचि के बल पे संभव है बस। यदि अपने ज्ञान स्वभाव की रुचि नहीं है, ध्रुव स्वभाव की रुचि नहीं है, तो तीन काल तीन लोक में भी कहीं भी सर पटक ले, कुछ भी कर ले वह जीव, उसे ऐसे ज्ञायक का आनंद संभव नहीं है, ऐसे ध्रुव स्वभाव का आनंद संभव नहीं है, ऐसे अतीन्द्रिय ध्रुव स्वभाव की रमणता संभव नहीं है। संभव तो उसी को है जो ऐसे ज्ञान आनंद में विलास कर रहा है, अपने ज्ञान आनंद कोई देख रहा है, ज्ञान आनंद मात्र की जिसको रुचि है उसको ही संभव है, बाकी किसी को संभव नहीं है। अरे जो अपना ही रसिया है, जो अपने आनंद का ही रसिया है, उसको ही संभव है। जो अपने आनंद का रसिया नहीं है, शरीर आदि में रस जानता है, शरीर आदि में सुखी दुखी होता है, उस अज्ञानी को संभव नहीं है।
ये तो आत्मा में सुख जानने वालों को संभव है, आतीन्द्रिय आत्मा में सुख का विलास करने वालों को संभव है। उन्हें देह आदि का वेदन, संयोग आदि की अवस्थाएँ प्रभावित ही नहीं करती। उन्हें संयोग आदि के परिणमन प्रभावित ही नहीं करते। उन्हें तो एक शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्व। प्रभाव होता है अपनी शुद्ध चेतना का, अपने ज्ञायक ज्ञान स्वभाव का, अपने शुद्ध सम्यक में आचरण का, सुख में आचरण करने का प्रभाव होता है उन ज्ञानियों के ज्ञान में। ऐसा प्रभाव होता है, ऐसा प्रभाव होता है जिस प्रभाव के बल पे अपनी चेतना, अपने चेतन में ही बहती हुई अनंत प्रवाह रूप, अनंत धारा रूप, ज्ञान धारा रूप उत्पन्न हो जाती है। अनंत प्रवाह उत्पन्न हो जाता है ज्ञान का। ज्ञान और आनंद का अनंत प्रवाह उत्पन्न हो जाता है और उस प्रवाह में बहता हुआ वह जीव अपने अतीन्द्रिय सुख और आनंद का ही वेदन करता है। हम्म। अपने अतीन्द्रिय सुख और आनंद का ही वेदन करता है। इसका नाम है तत्वार्थ की साधना। यहाँ घिसने का नाम, सुनने का नाम, सुनाने का नाम, समझने का नाम, समझाने का नाम, इसका नाम तत्वार्थ की साधना नहीं है। यहाँ तो सूक्ष्म रहस्यों को जो जानता है, जो ज्ञान ऐसे सूक्ष्म रहस्यों को जानता है, जो ज्ञान ऐसे सूक्ष्म रहस्यों का अनुभव करता है, जिस ज्ञान में ऐसे सूक्ष्म रहस्य वर्तते हैं, वह ज्ञानी इस सूक्ष्म रहस्यों को अपने अंतर में जानने वाला वह ज्ञानी वह ज्ञानी ऐसे तत्व के दर्शन की विधि को जानता है। कैसे तत्व मिलेगा, कैसे तत्व प्राप्त होगा। गुरु महाराज ने बता दी तम दर्शन तम, लेकिन वे दर्शन की ऐसी विधि को जानता है, जानता है कि कैसे दर्शन मिलेगा नित्य अपनी ध्रुव सत्ता का, कैसे प्रकाश होगा अपनी ध्रुव सत्ता का, वो जानता है इस कला को, तभी तो ज्ञानी है, तभी तो सम्यक दृष्टि है। और नहीं तो संसारी नहीं होता। संसारी जीव जैसे रोते रहते हैं, संसारी जीव जैसे भटकते रहते हैं, वैसा रोता हुआ नहीं दिखता वो। शरीर के लिए, मोह के लिए, राग के लिए, कसायों के लिए, अच्छे बुरे के लिए ये संसारी जीव रोते रहते हैं, गाना गाते रहते हैं, वे वे वैसे ही नहीं हो जाता, नहीं हो रहा ना वैसा। आनंद में है ना, सच्चिदानंद परमात्मा में है ना, अपने ज्ञान घन पिंड में विलस रहा है ना, अपने आनंद घन पिंड में विलस रहा है ना, तो वे ज्ञानी सम्यक ज्ञान से सुख में आचरण कर रहा है, सच्चे ज्ञान में सुख में आचरण कर रहा है। ये ज्ञानी की वह ज्ञान कला है जिस कला के आगे अतीन्द्रिय स्वभाव ही मिलता है, बस अतीन्द्रिय स्वभाव ही दिखता है। जिस ज्ञान कला के आगे कर्म धाराएं, कसाय धाराएं, भाव धाराएं किसी की नहीं चलती, सब सब गलतियों मिलाती जाती हैं। कर्म धाराएं, कसाय धाराएं, भाव धाराएं, परिणाम धाराएं, ये सारी धाराएं जहाँ सब बिल्कुल एकदम निष्कासित हो जाती हैं, निराधार हो जाती हैं। क्योंकि पर पर्याय परिणमन से उत्पन्न होने वाली जितनी पुद्गल संयोग रूप धारा है ना, वे सब निष्कासित हो जाती हैं, सब निर्धार बेअसर हो जाती हैं। कर्म धाराएं बेअसर हो जाती हैं, अज्ञान धाराएं बेअसर हो जाती हैं, और ज्ञान धारा का प्रवाह प्रबल हो जाता है। अनंत ज्ञान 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 और शुद्धता से प्रकाशित होता हुआ मात्र ज्ञान।
ऐसी रुचि हो आपके पास तो आप गुरु महाराज की गाथा सुनो। ये गुरु महाराज इस गाथा का अर्थ ग्रहण करने की पात्रता बनेगी। सात नंबर की माला रोहन जी कह रही हैं, सात नंबर की कारिका में गुरु आचार्य तारण तरण देव कह रहे हैं कि केवल ज्ञानी जैसा अनुभव कर रहे हैं वैसा अनुभव ये लोग मैं तुम्हें देता हूँ, तम दर्शन देता हूँ, तुम्हें दिखाता हूँ, तुम्हें तुम्हारे अंदर में, तुम्हारे शुद्धात्मा में सम्यक ज्ञान में आचरण करने में मिलेगा, तत्वार्थ की साधना में मिलेगा, प्रयोजनभूत अर्थ को साधने में मिलेगा वो सुख। <laughs> अब क्या कर रहा है ये संसारी जीव? उसे पता ही नहीं सुख कहाँ है, उसे पता ही नहीं शांति कहाँ है, उसे पता ही नहीं आनंद कहाँ है, उसे पता ही नहीं कि आत्मा का बोध क्या है, आत्मा की सत्ता क्या है, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, शुद्ध आत्मा क्या है। उसे होश ही नहीं अपने परमात्मा स्वभाव का। भैया जब अपने स्वभाव का ही होश नहीं है, जब अपनी अतीन्द्रिय सत्ता का ही होश नहीं है, जब अपने अतीन्द्रिय चेतन स्वभाव की उसे प्रकटता नहीं है, तो भैया वैज्ञानिक भटक रहा है, चौरासी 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 में चक्कर लगा रहा है। अरे अतीन्द्रिय का बोध हो, अतीन्द्रिय का बोध हो तो ज्ञान स्वयं ढलता है केवल ज्ञान रूप। क्योंकि ज्ञान में गे उसकी रुचि में, ध्यान में ध्येय, उसके ज्ञान में गे उसके ध्यान में ध्येय, उसके ज्ञान में प्रयोजनभूत अपना अनंत चतुष्टय में स्वरूप ही होने से वे ज्ञान स्वयं केवल ज्ञान रूप ढलता है अपने आप ही। ये एक व्यवस्था है, मोक्ष मार्ग की साधना की एक व्यवस्था है। ये अपने आप ही ज्ञान का एक ज्ञान रूप परिणमन है, ज्ञान का एक ज्ञान रूप स्वभाव है। क्या कि जो ज्ञान ज्ञान रूप होता है वह अनंत ज्ञान रूप होता चला जाता है, और जो ज्ञान परभाव में एकत्र करके अज्ञान रूप होता है तो वह भी अनंत अज्ञान रूप होता परिणमित होता हुआ चला जाता है। लेकिन बात यह है कि स्वभाव ज्ञान होने से वह अज्ञानता क्षीण हो सकती है, लेकिन अज्ञानता स्वभाव ना होने से वह अज्ञानता कभी, अर्थात परिणमन में तो कभी भी रह सकती है, लेकिन वह अज्ञानता कभी स्वभाव नहीं हो सकती। जीव सादी अनंत काल तक अज्ञानता रूप परिणमित हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वह अज्ञानता उसके शुद्ध स्वभाव रूप नहीं हो सकती, उसके ज्ञान को नष्ट नहीं कर सकती। ज्ञान जीवन भर सादी अनंत काल तक अज्ञानता नाम पा सकता है, क्योंकि वो तो पर्याय की अवस्था से नाम मिलता है ना, तो वो अज्ञानी अज्ञान में ही रहेगा वो, लेकिन उसके बाद भी उसके ज्ञान को क्षीण नहीं कर पाने की अपेक्षा से वह अज्ञान ऊपर ही ऊपर रहेगा, बस ऊपर ही ऊपर रहेगा बस, सत्ता की अपेक्षा से, सत्ता स्वरूप की अपेक्षा से बेचारा कभी वह जीव निगोद से ना निकल पाए, नित्य निगोद में ही रहे, लेकिन उसकी सूक्ष्म अतीन्द्रिय आत्मज्ञान सत्ता उसमें प्रकाशित ही रहेगी, कभी नष्ट नहीं होगी। यह है स्वभाव, इसे कहते हैं स्वभाव।
भैया, लेकिन वो आत्मसत्ता प्रकाशित ही रहेगी, ध्रुव ही रहेगी, शाश्वत ही रहेगी, लेकिन वो कभी जान नहीं पाएगा। ये बहुत बड़ा आश्चर्य है। कोई आश्चर्य नहीं है। क्यों आश्चर्य नहीं भैया? अरे भगवान जी, इसलिए आश्चर्य नहीं है, इसलिए आश्चर्य नहीं है। आश्चर्य नहीं होने का कारण सिर्फ इसलिए है क्योंकि भगवान जी उस स्वभाव, उस जीव की, देखो आप आश्चर्य की बात करें इसलिए पुरुषार्थ अपेक्षा से कथन होगा, क्योंकि उस जीव की जो दृष्टि है वो उस अज्ञान में ही हो गई है ना, इसलिए कोई आश्चर्य नहीं। और परिणमन की धारा में उसको अनादिकाल तक अज्ञानी रहेगा, इसमें कोई आश्चर्य नहीं। क्यों? क्योंकि उसको अज्ञान में ही रस आ रहा है ना, रुचि उसकी अज्ञान में ही हो गई ना, पूर्ण अज्ञान में उसकी रुचि है ना, तो उसे कर्तव्य भोक्तत्व में मजा, मजा आएगा, लड़ाई झगड़े में ही मजा आएगा, पर पर्याय को देखने में मजा आएगा, चिंताओं और विकल्पों में मजा आएगा। तो निगोदिया को तो ये व्यवस्था भी नहीं है, वो तो एक इंद्री में किला हुआ अनंत आवरण में उसको अठारह, एक सांस में अठारहवां जन्म मरण में आनंद आएगा। आनंद या दुख आएगा तो दुख होगा तो दुख, परिणमन में तो अज्ञान है, दुखी दुख रहेगा, लेकिन वो उस दुख में ही एक में एक रहेगा, उसे पता ही नहीं है ये दुख है, दुख में ही एक में एक रहेगा, तो उसे उस दुख में ही सुख की अंतर्धारणा है ना, विपरीत ज्ञान, विपरीत धारणा, विपरीत मानता, विपरीत चारित्र, सब कुछ विपरीत होने से वो दुख दुख रूप परिणमन ही उसके आनंद का कारण है। आनंद का कारण है मतलब, अरे अनादिकाल से अपन भी अज्ञानता में आनंद नहीं मान रहे थे, शरीर और आत्मा को एक में एक जोड़ के देखते थे, शरीर के पोषण को देखते थे, शरीर ही अपने आप को मानते थे, तो अपने को भी देखो, अपन अपनी विचार करो, अपने को शरीर में सुख नहीं लगता था, हम्म, शरीर को, शरीर के सुख की प्राप्ति की भावना नहीं रहती थी, शरीर के उपभोग में निमग्न नहीं रहते थे। ऐसा ही उस एक इंद्रिय पर्याय वाले जीव को उसकी जो पर्याय प्राप्त है उसमें ही सुख अनुभव हो रहा है, बस उस, उस, उस वो ही सुखानुभूति हो रही है, वो ही आनंद का उसके विषय बन रहा है। भैया वही सुखानुभूति हो रही है उसे, वही उसके आनंद का विषय बन रहा है, वो उसमें लवलीन है। हाँ, वो उस एक इंद्रिय पर्याय में लवलीन है, वो मतलब उसे अज्ञानता आनंद रूप लग रही है। जय जय तो मैं विपरीत मानता है, यही तो विपरीत सिद्धांत है, इस कारण तो वो निगोद में ही है, इस कारण तो वो निगोद से बाहर नहीं आ रहा। यदि उसे वो दुख दुख रूप लग गया होता, यदि उसे आत्मा का सुख मिल गया होता, यदि उसे वो दुख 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 रूप जान के यदि वो उस दुख से विरक्त हो गया होता, तो वह निगोद में क्यों होता? आज तो सम्यक दृष्टि की लिस्ट में मोक्ष मुक्ति मार्ग में गमन करने वाली लिस्ट में उसका नाम होता। उसकी मानता यदि पलट गई होती, यदि उसकी मानता ही सुलट गई होती, तो वो तो निर्वाण जिन पद को उत्पन्न करने वाला होता ना भगवान आत्मा।
यदि वो निर्वाण का भागी नहीं है, जिन पद को उत्पन्न करने वाला नहीं है, तो उसका कारण, कारण इतना ही तो है कि वो उस दुख में ही सुख की मानता को मिटा नहीं पाया अभी तक। ऐसा ही अपन में अपने जीव को भी देख लो, यदि अपने को कुज्ञान में अच्छा लग रहा है, राग में अच्छा लग रहा है, देश में अच्छा लग रहा है, मोह में अच्छा लग रहा है, कहने सुनने में अच्छा लग रहा है, पर पर्याय की रुचि में अच्छा लग रहा है, तो अपना जीव भी कुज्ञान की मानता को मिटा नहीं पाया, अज्ञान की मानता को मिटा नहीं पाया। यदि अपने को इन्हीं भाव में सुख आ रहा है ना, राग में, देश में, कर्तृत्व में, मुक्तत्व में, तो अपना आत्मा भी अभी इसको ज्ञान अज्ञान की मिथ्या धारणाओं से मुक्त नहीं हुआ। और यदि अपना आत्मा इन मिथ्या धारणाओं से मुक्त नहीं हुआ, इस अज्ञान को ज्ञान की धारणाओं से मुक्त नहीं हुआ, तो अपना आत्मा घोर पतन को जाएगा, घोर गहरे पतन में जाएगा। पर में ही सुख मानने वाला आत्मा मिथ्या दृष्टि की श्रेणी में जाएगा, अज्ञान की गहर, गह, गहन अज्ञान के अंधकार में जाएगा। इसलिए भगवान इन परिणामों में दुख का कारण है ये परिणाम सब, पर पर्याय परिणाम, पर परिणतियाँ, राग द्वेष कसाय, उलझन, पर की चिंता, पर्याय गुणों को देखना, ये सब आकुलता और दुख का कारण है। इनमें रुचि पूर्वक मत बरतो, इन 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 इनमें उलझे मत रहो। फिर रुचि रखो एक की, काय की, कि जो शुद्धता से प्रकाशित हो रहा है इसे शुद्धात्म स्वरूप की। लक्ष्य में एक ध्रुव शुद्धात्मा को स्थापित करो। इसे ध्रुव शुद्धात्मा को स्थापित करके जो दृष्टि अपने अंतर चेतन स्वभाव की ओर देखेगी, वही दृष्टि वीतराग दृष्टि हो जाएगी, और जो दृष्टि वीतराग दृष्टि हो जाएगी वह सिद्ध शिला को प्राप्त कर जाएगी, ध्रुव ध्रुव ज्ञायक अतीन्द्रिय आनंद स्वभाव को प्राप्त कर जाएगी। हम्म। अरे भगवान, सूक्ष्म ज्ञान स्वभाव की रुचि की बात है, सूक्ष्म ज्ञान स्वभाव की रुचि की बात है। जिसे रुचि है, जिसे लगन है, वैसी सिद्धि की संपदा को उत्पन्न कर रहा है। और जिसे रुचि नहीं है, जिसे लगन नहीं है, वे संसार में जन्म मरण कर रहा है। भैया बात तो अपनी है, आचार्य परमात्मा जगा तो अपनी आत्मा को रहा है, उठा तो अपनी आत्मा को रहा है, ये शुद्ध केवल ज्ञानी परमात्मा का अनुभव बता तो अपनी आत्मा के लिए रहे हैं। अपने सच्चे ज्ञान की अनुभूति का मार्ग, ये सब कुछ सारा साधना क्रम ये दर्शा तो अपने के लिए रहा है। तम दर्शनेत्मम अपने लिए कह रहा है आचार्य परमात्मा। हम्म, कि वो कह रहा है कि मैं तुम्हारे लिए कह रहा हूँ, मतलब मेरी आत्मा के लिए कह रहा है। अब जब वे मेरी आत्मा के लिए कह रहे हैं, तत्वार्थ की साधना की आज्ञा दे रहा है, तो अपन तत्व से बिल्कुल भी मत हटो, तत्व की देशना से बिल्कुल भी मत हटो, तत्व के श्रद्धान ज्ञान और आनंद से बिल्कुल भी मत हटो। एक स्वरूप, एक सत्ता, एक स्वभाव, वे अपना अतीन्द्रिय आत्म स्वरूप, वे अपना ज्ञायक ज्ञान स्वभाव, वे अपना ध्रुव ज्ञान विज्ञान में पद, भैया बस ऐसे पद की आराधना करो, ऐसे पद को अपनी दृष्टि में साधो, ऐसे पद को अपनी दृष्टि में अंगीकार करो, आचार्य परमात्मा की वाणी को स्वीकार करके ऐसे परम पद को अपनी अपनी दृष्टि में देखो, बस यही सच्चा सुख का मार्ग है। यही जिन भगवान की आज्ञा है, यही जिन भगवान के द्वारा कहा हुआ उपदेश है कि भगवान अपने आत्म स्वभाव को ही अपनी दृष्टि में देखो, अंगीकार करो, अपनी दृष्टि में स्वीकार करो, इससे ही मुक्ति और सिद्धि का मार्ग बनेगा। हम्म, इससे ही सिद्धि और मुक्ति का मार्ग बनेगा। इससे ही अपने आनंद परमानंद स्वभाव का अनंत अतीन्द्रिय आनंद का उद्घोष उत्पन्न होगा। अनंत अतीन्द्रिय आनंद का उद्घोष, अनंत अतीन्द्रिय आनंद का उद्घोष। मैं ध्रुव हूँ, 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 ऐसी अतीन्द्रिय सत्य स्वरूप आनंद की गर्जना उत्पन्न हो जाएगी, सहज उत्पन्न हो जाएगी, सहज। हम्म, भगवान ऐसा ही अतीन्द्रिय आनंद अपने अंदर से उपलब्ध कर लेना, यही तत्वार्थ की साधना है बस। ऐसे ही ध्रुव सम्यक्त के वीर को जागृत कर लेना, बस यही सब तत्वार्थ की साधना है। यही मोक्ष का मार्ग जिनेन्द्र बता रहे हैं कि अपना ज्ञान सम्यक ज्ञान रूप आचरण कर सकता है नहीं, इस समय कर रहा है। यदि हर समय रुचि रहे ध्रुव स्वभाव की, तो अपना ज्ञान हर समय सम्यक ज्ञान में आचरण कर सकता है, सच्चे ज्ञान में आचरण कर सकता है। और सम्यक ज्ञान में आचरण करना, सच्चे ज्ञान में चरण करना ही भैया वास्तव में, वास्तव में सम्यक ज्ञानम चरणंत सुख्यम, सुख की उत्पत्ति का कारण है। सुख शाश्वत सुख की प्राप्ति का साधन है सच्चा ज्ञान, सम्यक ज्ञान। भैया जिन्हें शाश्वत सुख प्रिय हो वे ऐसे जिन भगवान के वचनों को ग्रहण करें, और जिन्हें शाश्वत सुख प्रिय ही ना हो वे संसार में भटक ही रहे। इसलिए भैया आज के लिए इतना ही बस। विषय तो बहुत गहरा है, बहुत सूक्ष्म है और बहुत गहराई से उत्पन्न होने वाला है, लेकिन भगवान ये भावना कर लो कि ये गहरे रहस्य हमारे जीवन में उदित हो रहे हैं, हम जान रहे हैं, हम पहचान रहे हैं, ये भी सदगुरुदेव की अनंत करुणा है। होनहार करा रही है। मैंने कहा ना, ज्ञान स्वयं शीतल हो रहा है, स्वयं ढल रहा है, करना नहीं पड़ रहा। ज्ञान स्वयं विज्ञान में ही हो रहा है, ज्ञान स्वयं केवल ज्ञान में ही हो रहा है, ज्ञान स्वयं ज्ञान स्वभाव रूप हो रहा है। ऐसी होनहार जगी है, ऐसी रुचि का काल पका है भैया, ऐसी रुचि को संभाल के, ऐसी सच्ची होनहार को संभाल के अपने आनंद में मस्त रहो कि मैं तो ध्रुव ज्ञायक स्वरूप परमात्मा ही हूँ, कहीं नहीं है, कुछ नहीं है और कोई नहीं है। एक सत्ता मेरा ध्रुव ममले ममल स्वभाव, एक सत्ता अपना ध्रुव अनंत ज्ञान विज्ञान में स्वभाव। जिनकी दृष्टि ऐसे स्वभाव पे है, ऐसे प्रकाशवान ध्रुव स्वभाव शुद्ध सत्ता पे है, वे सम्यक ज्ञान में आचरण करने वाले ज्ञानी अपनी सिद्धि और मुक्ति के पद को आरोहण करते हैं। और ऐसा ही हमें प्रदान हो, ऐसा ही मार्ग में हम आरोहण बढ़े, ऐसी सच्ची देशना को जिन तारण तरण हमें प्रदान कर रहे हैं। भैया हमारा अंतर्बल जागे, हमारा आत्मबल जागे, कुज्ञान आदि भाव से मुक्ति का भाव उत्पन्न हो और शुद्धात्म स्वभाव के अनुभव की ओर दृष्टि लगे, तो भैया जल्द से जल्द इन भावों का अभाव हो, जल्द से जल्द इन संसार चतुर्गति की यात्रा से छूटे, आत्म आनंद से भाव मोक्ष को प्राप्त करें और द्रव्य मोक्ष तो स्वयं हो ही जाएगा। ऐसी मंगल भावनाओं के साथ एक ही उपदेश, वो है शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्वम। ये आत्मा तो शुद्ध रूप प्रकाशित है ही, इसे सम्यक ज्ञान में आचरण करो। हे साधक, सुख में रहो, सुख में रहो, सुख में रहो। तत्वार्थ की साधना से अपने जीवन को स्वर्ण सा स्वर्ण सा चमकाओ, गुलाब की खुशबू सा महकाओ और राग द्वेष कसाय से मुक्त होके अपने आनंद में रत हो जाओ। यही सर्वज्ञ देव की वाणी का सार है। बोलिए आचार्य प्रवर सदगुरुवर तारण तरण आचार्य जी महाराज की जय हो, जय हो, जय हो।